अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे, मज़े में होंगे। आज मैं आपको बताऊंगी धनिया पुदीने की chutney को किस तरह से हम लंबे अरसे तक स्टोर कर सकते हैं। ये रेसिपी मेरी उन सिस्टर्स के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है जो जॉबियंस हैं या जिनके बच्चे बहुत छोटे हैं, तो आप इसको एक ही दफ़ा बना के स्टोर कर सकते हैं। यहाँ पे हम सबसे पहले इनको साफ़ कर लेंगे अच्छे तरीके से। सबसे पहले मेरे पास पुदीना है, पुदीने को हम इस तरह से एक एक पत्ते को तोड़ के इस तरह से इनको अलहदा कर लेंगे, इस तरह से। इसी तरह से हम तमाम पत्ते तोड़ के अलहदा कर लेंगे। और दूसरी तरफ हमने लिया है धनिया, और धनिया को भी हम अच्छे तरीके से इसी तरह से साफ़ करके इसको कट कर लेंगे। इस बात का आपने ध्यान रखना है कि धनिया की जितनी क्वांटिटी हम ले रहे हैं उससे आधी हम क्वांटिटी लेंगे पुदीने की, यानी वन रेशो टू के हिसाब से। ये हमारे पास कट हो चुका है और धुल चुका है अच्छे तरीके से। अब इसमें मज़ीद जाएगा लहसुन दस से बारह जवे, वन टीस्पून हमारे पास नमक है, टू टीस्पून हमारे पास ज़ीरा है, छः से सात हरी मिर्चें हैं। ये सारी इस तरह से चीज़ें हैं। नमक हमने इसलिए कम रखा है कि raita कभी हम कम बनाते हैं कभी ज़्यादा, तो इसलिए बाद में एडजस्ट कर सकते हैं। अब हम इन सब चीज़ों को इस तरह से पीस लेंगे, थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते जाएंगे साथ ताकि ये अच्छे तरीके से पीस जाए। ये देखिए हमारी chutney बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो अब हम इसको एक आइस क्यूब्स की ट्रे लेंगे, ये हर घर में अवेलेबल होती है। तो इस तरह से हम इसको इसमें डाल के इसको फ्रीज़ कर देंगे। ये लें जी, chutney हमारे पास फ्रीज़ होके आ चुकी है। अब हम इसकी बैक साइड पे थोड़ा सा पानी डाल के इन क्यूब्स को इस तरह से निकाल लेंगे, किसी भी प्लेट में निकाल लें पहले। अब आते हैं उन मेथड्स की तरफ कि हमने इनको किस तरह से फ्रीज़ करना है। सबसे पहले या तो आप एक साफ़ सुथरा सा बॉक्स लें और उसमें इस तरह से इसको डाल के और इसको सेव कर लें, फ्रीज़र में फ्रीज़ कर दें। इस तरह से ये फ्रीज़ हो जाएगी और इसको कवर करके ही रखेंगे जब भी रखेंगे। दूसरा तरीका ये है कि आप इसको किसी भी ज़िप लॉक बैग में डाल के आप इसको फ्रीज़र में फ्रीज़ कर सकते हैं। मैं इसको ज़िप लॉक बैग में स्टोर करने वाली हूँ, इससे स्पेस बहुत ज़्यादा हमारी बच जाएगी फ्रीज़र में। इस तरह से हम इन सबको डाल देंगे और एंड पे इसमें जो भी थोड़ी बहुत एयर होगी उसको निकाल के इस तरह से हम इसको सील कर लेंगे। उसके बाद इस पैकेट को हम फ्रीज़र में साइड पे ऊपर जो स्पेस होती है वहाँ पे भी रख सकते हैं, इसके अलावा अंदर भी रख सकते हैं। तो ये मैंने इस तरह से रख दिया है। और ये मेरे पास कुछ lemon स्टोर हैं, इसकी वीडियो भी मेरे चैनल पर मौजूद है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूँगी किस तरह से हमने इनको स्टोर करना है। उसके बाद जब भी हमें ज़रूरत होगी हम इस तरह से ये दही में डाल देंगे एक क्यूब और इसको एक से दो मिनट तक वेट करेंगे और ये इस तरह से अच्छे तरीके से ये मिक्स हो जाएगी। अब जब भी चाहें आप इजीली इसको निकालें और बना लें और ज़िंदगी को आसान बनाएं। इस तरह की मज़ीद टिप्स और ट्रिक्स को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। रमज़ान से पहले पहले आप इस chutney को ज़रूर बना के रख लें। आऊँगी अब मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।